और आज एक Cityscape के साथ जो कि कोलकाता। हाँ, ये कुछ कंपोजिशन थोड़ा सा बड़ा साइज का था, इसे मैंने थोड़ा सा क्रॉप किया ताकि कंपोजिशन को अच्छी तरह कंपोज करना ही अच्छी तरह कंपोज करना बहुत ज़रूरी होता है, जिससे painting और खूबसूरत होता है। तो स्टार्टिंग में आ, कुछ हल्का सा लाइंस की प्लानिंग आप ले सकते हैं कि कहाँ पे ड्रॉ करना है, किस तरह से। और इस तरह से Figurative क्लासेस, Figurative को सीखने के लिए आप basic ड्राइंग क्लास ज्वाइन कर सकते हैं, वो भी क्विकली चलता है। Basic ड्राइंग क्लास कैसे फिगर फिगर ड्राइंग करना है, किस तरह से फेस, चेहरा, नोज, नाक, ये सब ड्रॉ करना है, पेंसिल्स के ऊपर चलता है। और ये जो क्लास है एक एडवांस क्लास का फर्स्ट वीडियो है, तो बहुत कुछ बातें होते हैं एडवांस क्लास के अंदर, बहुत कुछ डिटेल्स होते हैं, perspective, colour perspective, depth, light and shadow, colour harmony, तमाम सारे चीज़ें होते हैं। तो हर एक क्लास में ड्राइंग से लेकर के मतलब शुरू होता है क्लास। तो जो लास्ट एडवांस क्लास था वो एडवांस क्लास संडे को होता है। तो इस आ, क्लास के अंदर बहुत सारे डिटेल्स था, एक कोलकाता का Cityscape था और फोटोग्राफी फोटोग्राफी मैंने किया था। तो आप देख सकते हैं बहुत कुछ था इसके अंदर। और ये पेपर का साइज़ था ए थ्री। और क्या होता है, क्लाइमेट को पकड़ना बहुत ज़रूरी है, कौन कौन सा क्लाइमेट है, वो इसका वेदर जो कहते हैं ना कि कूल है, वार्म है, बारिश की मौसम है, ये सब जो भी है आपको जैसा महसूस होता है उस क्लाइमेट को पकड़ना बहुत ज़रूरी है। तो इसमें बहुत सारे कलर यूज़ हुआ, जैसे कि yellow ochre, ultramarine, orange, burnt sienna, red brown, ये सब कलर। ओके, तो आप देख सकते हैं फर्स्ट वॉश के बाद जो सेकंड वॉश, जो मिडिल टोन जो कलर होते हैं वो हम काफ़ी मिस करते हैं और बहुत जल्द हम डार्क कलर को अप्लाई करने के लिए सोचते हैं और अप्लाई करते हैं ताकि हमारा painting निखर के आ जाए। और ये गलती होने के कारण हम बार बार painting हार्ड करते हैं और काफ़ी डार्क अप्लाई करके painting को ख़राब कर देते हैं। तो थोड़ा सा पेशेंस रख के आप अगर पेंटिंग्स में थोड़ा सा आप स्टेप बाय स्टेप कलर के यूज़ करेंगे तो काफ़ी बेहतर होता है। अभी यहाँ पे एकदम हाईलाइट नहीं था क्योंकि वेदर जो था काफ़ी रेनी डे था इस समय, आ, एकदम पेपर वाइट नहीं रह सकता, तो इसलिए पूरा पेपर में एक फास्ट वॉश में कुछ ना कुछ कलर था। और सेकेंड वॉश के टाइम जितने उस सिचुएशन, उस वेदर के ऊपर जितना भी लाइट्स था उसको मेंटेन किया गया, उतना संभाला गया है। और बहुत सारे कंट्रास्ट जो डार्क एरिया है वो फ्रंट मतलब फोरग्राउंड में है, सामने वाला एरिया में आप देख सकते हैं, जैसे कि आ, सामने वाला फिगर है, ये टैक्सी है, थोड़ा सा राइट साइड में जो रिक्शा के ऊपर बैठा एक इंसान है, ये सब। तो ये जो क्लास का फास्ट वीडियो आप देख रहे हो, ये एडवांस वाटर कलर का क्लास वीडियो है। कैसे कंपोज करना, कैसे कलर करना, ये बहुत सारे बातें हैं। तो जो कोई डिटेल्स में सीखना चाहते हैं वो ज्वाइन कर सकते हैं। हम एडवांस में क्लास के रेफरेंस देते हैं, वो बना के सबमिट करते हैं, देन उसी कंपोजिशन को हम क्लास के ज़रिए बताते हैं कि कैसे करना है और कैसे कर सकते हैं, ताकि आप भी खुद अपना माइंड लगा सकते हैं कि किस तरह से करना है। तो आप देख सकते हैं कि वो बैकग्राउंड जो दूर है, वो डेप्थ है, उसका क्या कलर है, आ, कलर का कितना वैल्यू है, वो जो ज़रूरी है, बहुत ज़्यादा ज़रूरी था इसमें, क्योंकि आपके बहुत सारे कॉन्ट्रास्ट कलर का भी डार्क टोन सब फोरग्राउंड में यूज़ हो रहा है। तो ये सब प्लानिंग होते हैं। और जैसे कि इस कंपोजिशन के ऊपर अगर देखा जाए, ये जो फास्ट फिगर है, सेकेंड टैक्सी, उसके दाएं बाएं बैलेंस कर रहा है दो फिगर, इस तरह से बहुत कुछ कलर हार्मोनी में कहते हैं, जैसे राइट साइड में कुछ कलर, लेफ्ट साइड में कुछ कलर की बैलेंस, ऊपर से नीचे का बैलेंस, तमाम सारे बातें होता है कंपोजिशन के अंदर। जितने डिफरेंट डिफरेंट कंपोजिशन होते हैं उतने उतने सारे बातें निकल के आता है, उतने कुदरत का खेल को हमें समझना होता है और पकड़ना होता है। और मेन ज़रूरी है आपके ड्राइंग। तो बेसिक फिगर ड्राइंग पहले आपको आना चाहिए ठीक से, और फिगर ड्राइंग के लिए भी आप क्लासेस ज्वाइन कर सकते हैं। ओनली पेंसिल्स के फिगर ड्राइंग क्लास है, उसके बाद बेसिक वाटर कलर है, इंटरमीडिएट है, एडवांस है। तो ये एडवांस एक जो कि क्लास का फास्ट वीडियो डेमो मैं आपको दिखा रहा हूँ। तो आप देखिए कि वो सेकेंड वॉश में जो मिडिल टोन था उसको यूज़ किया, अभी कुछ डार्क टोन्स में उसमें थ्री डी और आ, आ रहा है। तो ये कब कैसे यूज़ करना है ये सब स्टेप बाय स्टेप आप देख सकते हैं। दूर जो भी चीज़ हम दिखाते ज़रूर है, बट उसका जो कलर का जो वैल्यू क्या होगा वो भी ज़रूरी है।
Thank you friends, thank for watching. और मैं ऐसे ही करता हूँ कि आजकल की जो भी videos आता है उसका थोड़ा बहुत आपको शेयर करता हूँ ताकि यहीं से आपको कुछ नॉलेज मिल जाए। ओके, कुछ लाइंस जो है ये ब्रस्टो का लाइनर पेन आता है, वाइट में भी ब्लैक में भी, उसका भी इस्तेमाल थोड़ा बहुत कर सकते हैं काफ़ी, क्योंकि इस समय अगर वायर है ना थोड़ा भी मोटा हो जाता है तो आपके painting बहुत ख़राब होने के चांसेस होते हैं, मतलब उसके पर्सपेक्टिव ख़त्म हो जाता है। तो काफ़ी ज़्यादा ध्यान रखना होता है, बहुत बारीकी लाइन है तो कुछ लाइनर यूज़ कर सकते हैं, नो प्रॉब्लम। तो ये कुछ तरह से था आ, आज का video. Thank you for watching. काफ़ी शॉर्ट वीडियो करता हूँ ताकि आप बोर ना हो जाए और थोड़ा सा आपको समझ में आए कि किस तरह से होता है स्टेप बाय स्टेप। और डिटेल्स में जानने के लिए, सीखने के लिए आप ज़रूर ज्वाइन कर सकते हैं online classes. आ, ये एडवांस क्लासेस जो है आज के डेट में चार क्लासेस के लिए आपको वन फाइव हंड्रेड पे करना है। ये संडे सेवन पी एम में होता है। तो thank you, thank you friends. और आज यहाँ यहीं पे टाटा करते हैं, फिर मिलेंगे नेक्स्ट कंपोजिशन के साथ। Bye bye. Thank you Yogen. Okay, आप थोड़ा वीडियो देख सकते हैं, यहाँ पे अपलोड कर।